It's full, it's down the ground.
Cricket की खबरों के लिए India TV cricket YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाएं।
IndiaTV Cricket YouTube channel में आज हम एक बड़े ही ऐतिहासिक लम्हे के बारे में बात करने जा रहे हैं, क्योंकि ये आज ही का दिन था, यानी कि 19 सितंबर 2007। तो आज कितने साल हो गए इस बात को, करीब करीब 13-14 साल पहले की ये बात है। और उस समय उस मैदान में, उस डगआउट में मैं कहूँगा, हमारे साथ जो इस वक्त बैठे हुए हैं, जो किसी पहचान के मोहताज नहीं है, सुपरस्टार अपने ज़माने में गेंदबाज हैं, अपने ज़माना भी अभी तक ज़माना चल रहा होता तो खेल रहे होते, तो सिर्फ 35 के ही हैं अभी, इनके साथ के सारे खिलाड़ी अभी इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं। लेकिन वो लम्हा मैं कौन सा कह रहा हूँ, आप समझ गए होंगे कि 19 सितंबर 2007 को क्या हुआ था। उस दिन इंग्लैंड के खिलाफ मैच था, टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप था 2007 का, और युवराज सिंह ने एक ऐसा इतिहास रचा जो शायद ही टूटे। इंतजार कर रहे हैं कि कभी टूटे, लेकिन शायद ऐसा भी हो सकता है कि वो हमेशा के लिए वो रिकॉर्ड बना ही रह जाए। तो फिलहाल इंतजार है उस रिकॉर्ड के टूटने का। लेकिन वो रिकॉर्ड जब बना था तब dressing room में आरपी थे, छह छक्के लगाए स्टुअर्ट ब्रॉड को। थोड़े उस लम्हे के बारे में हमें बताएं, वो पूरा जो छह गेंदें थी आरपी, आप अपनी नज़रों से हमारे साथ शेयर करें।
ये आप एक मैच खेलते हो तो एक मैच के बीच में भी छोटा मैच चलता रहता है।
हाँ।
एक बड़ा मैच होगा जो दोनों टीमें लड़ रही है, उसके बीच में छोटा मैच युवराज और एंड्रू फ्लिंटॉफ को चल रहा था।
हम्म हाँ।
बीच बीच में जो नोक झोंक चल रही थी।
हाँ, उन्हें नोकझोंक चल रही थी। हाँ।
आ, उसके बाद उसने छः छक्के लगाए। अगर छः छक्के मैं खुद डगआउट में मौजूद था, अब देखो टीम में दिखूंगा मैं क्लैप अप करते हुए।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
सो पहला छः उसने मारा जो नॉर्मल बॉल था और ओवर द गेंदबाजी थी, वो छः हुआ।
हम्म हम्म
हमें लगा मतलब एक छः हो गया पहली गेंद में। दूसरा छक्का उसने मारा मिड विकेट स्क्वायर लेग के ऊपर, और थोड़ा सा काइंड ऑफ उतना अच्छा शॉट में ग्राउंड भी था और बैट अच्छा लगा, छः हो गया।
हम्म हम्म
तीसरा तीसरा छक्का उसने मारा ना, तो एक बार हमें लगा कि यार तीन छक्के लगातार मार दिए हैं, यहाँ से गेम शुरू हुआ।
हाँ। हाँ, यहाँ से गेम शुरू हुआ है।
पहला एक दो तो हम लोग देखते रहते हैं, तीसरा छक्का क्योंकि मैं वहाँ खुद बैठा था, मुझे अभी भी ध्यान है।
हाँ।
तीसरा छक्का मारो, काफ़ी बॉल हाई गया और उसके बाद छः हुआ।
हम्म
मैंने कहा हैट्रिक छक्कों की यार अब तीन गेंद बाकी हैं, मतलब हो सकता है कुछ नया हो जाए।
हम्म तीन गेंद के बाद ये दिमाग में बात क्रॉस की आपके कि छह छक्के ना हो जाए आज।
हाँ, क्योंकि I am sure बहुत लोग ऐसा सोच रहे होंगे, वो कहते हैं ना कि एटमॉस्फेयर में बहुत लोग सोचते हैं, आपके दिमाग में चीज़ें आती रहती हैं, ऐसा बहुत लोग सोच रहे होंगे उस उस ग्राउंड के अंदर।
हाँ।
मेरे दिमाग में बात आई कि छः छक्के हो सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
और इन बिटवीन तब तक कॉलिंगवुड ने थोड़ा बात होती कि स्टुअर्ट ब्रॉड से स्टुअर्ट ब्रॉड ने ओवर दी राउंड द गेंदबाजी करने आए, और जो हमें देख के लगा राउंड द गेंदबाजी करने आया तो हो सकता है आउटसाइड ऑफ से यॉर्कर डालेगा, उसने प्रयास भी वही किया होगा, पर लो फुल टॉस था।
हम्म
वो शॉट बैकवर्ड पॉइंट पे छः, मतलब वो एक अनबिलीवेबल शॉट था यार, ये शॉट भी छः हो गया, आज तो भाई का दिन है, क्योंकि आउटसाइड ऑफ या लो फुल टॉस उस पर आपने मारा और छः चला गया।
हम्म हम्म <laughs> हाँ हाँ।
वैसे भी आमतौर पे आप बहुत नहीं देखोगे पॉइंट के ऊपर छक्के लगते हैं, पर इतने नहीं। उसका उसके अगला गेंद फिर वो आप कॉल,
अब आपको रोकूंगा, अगर जैसे चार छक्के लग गए थे उस समय, पहला छक्का लग गया, लग जाता है छक्के मार दिए, दो भी मार दिए, दो तो हमने हमेशा देखे, तीन से आपके दिमाग में बात आनी शुरू हुई, ये कुछ आज अलग हो रहा है, छह के छह ना लग जाए।
हाँ दूसरा अलग है।
चौथा लग गया, तो उस समय dressing room में क्या बात चल रही थी? मतलब कुछ ऐसा कुछ याद है आपको कि माही क्या कह रहे थे या आपके साथी खिलाड़ी?
मैं तो मैं तो ग्राउंड में था उसके साथ।
हाँ, माही तो ग्राउंड में थे, हाँ, लेकिन आपके dressing room में बा, बाकी जो डग आउट कहते हैं उसको, तो dressing room ही क्या कहूँ, डग आउट है, क्या बात चल रही थी?
हाँ
क्योंकि बड़ी मतलब उस समय एक युवा टीम थी, उसमें जोश बहुत था आपके उस टीम के अंदर।
हाँ, वेंकी था मेरे साथ, मेरे बगल में, मुझे ध्यान है।
हाँ।
और हम लोगों ने ऐसे बात की, वेंकी यार ये शॉट तो बड़ा लगे, ऐसा ना हो छः छक्के हो जाएं।
हम्म। हाँ।
उसने एक मतलब कौन कि जब चौथा छक्का लगा वो शॉट ही ऐसा था कि यार ये तो आज भाई का कुछ अलग दिन है, इसमें इसमें कुछ हो सकता है बड़ा, क्योंकि जैसा बैट का फ्लो चला युवराज सिंह का पूरा टूर्नामेंट में सब बल्ले से डोमिनेट किया।
हाँ। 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 हम्म। बिल्कुल।
और उसके बाद अगली फिर कॉलिंगवुड भागते हुए आया और स्टुअर्ट ब्रॉड के पास की, जहाँ तक मुझे ध्यान है कि कुछ फिर वो वापस ओवर दिया गया गेंदबाजी करने के लिए।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ।
अगला बॉल, हाँ पांचवा शॉट तो लॉन्ग ऑफ के ऊपर से छः, है ना, ऑफ स्टंप के बाहर का बॉल जो मेरी मेमोरी करी कि एकदम, क्योंकि वो छः छक्के मुझे ध्यान है पर एग्जैक्ट नंबर्स नहीं ध्यान है उसके ऊपर छः।
बिल्कुल। हाँ, हाँ। बिल्कुल। हाँ।
हम लोग श्योर हो गए उस बात पाँच बॉल की छः छक्का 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 लगने वाला ये अब नहीं रोक सकते, तीन तो देखे हमने, चार भी आज पाँच, एक अब ये मार के ही रहेगा ये, हम लोग फुल्ली कॉन्फिडेंट से।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बाद पाँच छठवीं गेंद डाली गई, वो वो गेंद भी ऐसी थी, to be honest over pitch गेंद थी, वो छक्का मार ही लो छठी गेंद पर उसने उसको मार के छः छक्के पूरे किए।
हाँ। ये ये कमाल का वो था। उसके बाद क्या आप लोग dressing room में क्या बात हो रही थी? हाई फाइव चल रहे होंगे आप लोग तो जिस तरीके से देख रहे थे कि मतलब हंस हंसी भी आ रही थी, समझ में भी नहीं आ रहा था। वो लम्हा जो था वो आप लोगों ने मतलब वो बाद में जाके आपको जरूर फील हुआ होगा जब देखते होंगे रिप्लेस को, उस समय आप लोगों को लगा ये कितना बड़ा एक कारनामा कर दिया युवराज सिंह ने यहां पर।
बिल्कुल लगा, क्योंकि देखिए ऐतिहासिक पल था वो, और हम सब खुश नसीब हैं उस पल में सामने से बैठ के देख रहे थे, उस प्लेइंग लेवल का हिस्सा थे, उस टूर्नामेंट का हिस्सा थे।
हम्म। हाँ। करेक्ट।
और हमारे प्लेयर ने युवराज सिंह ने एक बेहतरीन बल्लेबाजी की, यहाँ पर छः छक्के लगाए, वो भी एक वर्ल्ड क्लास बॉलर के विरुद्ध स्टुअर्ट ब्रॉड, जो कि उसका बहुत बड़ा लंबा नाम रहा यहाँ पर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम लोग तो मतलब मैं कहूँगा शुक्रगुजार हूँ युवराज सिंह का कि वो ऐतिहासिक लम्हा दिखाने के लिए उस डगआउट से बैठ के लिए हम लोग काफ़ी खुश थे। और युवराज भी बहुत हैप्पी था कि कोई भी हैप्पी होगा।
हाँ। अच्छा, वो रिएक्शन ग्राउंड में बड़ा जबरदस्त था युवराज का, पूरा पंप्ड अप था, युवराज सिंह जैसे कर रहा है।
अब हाँ मतलब वो आप वो जब dressing room में आता है उसकी हंसी देखो तो हल्की हल्की मुस्कुराहट, ये ये हल्का सा मुस्कुराहट, मतलब अपने आप को एक फील गुड फैक्टर जो होता है यार कि कई बार होता है ना, आप कुछ ऐसा अचीव करते हो तो बहुत बोलना पड़ता है कि यार हमने ये किया, पर वो ऐसा अचीवमेंट था, वो चुपचाप बैठा और दुनिया बोल रही कि भाई ये आपने कर दिया है।
हाँ। हाँ। सही बात।
<laughs> तो युवराज को हल्की हल्की मुस्कुराहट यार कि क्या बढ़िया हुआ है,
हाँ। तो जब युवराज से सब फर्स्ट टाइम जब वो आए बैटिंग करके, तो युवराज का क्या रिएक्शन था उस समय कुछ?
हंस रहा था वो, हैप्पी था एकदम।
हाँ।
और I am sure अब उसने जो कारनामा किया था उसको बोलने की जरूरत ही नहीं, हम ही लोग बोल रहे थे कि यार फिर हम लोगों ने बोला यार कि जब आपने चौथा छक्का मारा ना पॉइंट के ऊपर तो मुझे लगा छः छक्के हो जाएंगे, कोई बोल रहा था पाँच के बाद लगा कि शॉर्ट शॉर्ट छः हो जाएंगे, किसी ने बोला मैं तो सीट नहीं छोड़ी क्योंकि पहला पहले पाँच छक्के उसी सीट से लगे तो मैं वहीं बैठा था।
हम्म। हाँ।
तो यही सब बातें हुई हम लोग की।
लेकिन लेकिन उसके बाद एंड्रू फ्लिंटॉफ और स्टुअर्ट ब्रॉड को तो शांत कर दिया था उन्होंने। स्टुअर्ट ब्रॉड तो मुझे लगा कि शायद उनका करियर ही ना खराब हो जाए, लेकिन स्टुअर्ट ब्रॉड की भी तारीफ करनी होगी कि बहुत सारे विकेट्स लिए उन्होंने, इंग्लैंड के सबसे सफल गेंदबाजों में से एक हैं, दुनिया के best one of the fastest best fastest bowlers में से एक साबित हुए।
हम्म बिल्कुल।
लेकिन युवराज ने कहीं ना कहीं तोड़ ही दिया था स्टुअर्ट ब्रॉड का पूरा कॉन्फिडेंस, लेकिन फ्लिंटॉफ को पूरा शांत कर दिया यहाँ पर। वो बड़ी नोकझोंक चलती थी फ्लिंटॉफ और युवराज सिंह के बीच में।
काफ़ी काफ़ी और बिना बात की चीज़ें थी जिसमें फिल्टॉफ ज़्यादा एग्रेसिव हो गया तो युवराज सिंह ने अपने बैट से उसका प्रॉपर तरीके से जवाब दिया।
हम्म बिल्कुल,
वैसे यूवी तो बैट और अपनी भाषा दोनों जवाब देने में सक्षम है यहाँ पर।
हाँ माहिर है, हाँ बिल्कुल
एम एस जैसा नहीं कि ज़्यादा रिएक्ट ना करे, पर उसने पहले अपनी जबान से भी उनको जवाब दिया, उसके बाद बैट से भी दिया।
बिल्कुल। और और उस मैच में आपका भी कंट्रीब्यूशन रहा था आरपी, आपने भी दो विकेट चटकाए थे उसमें।
मतलब टूर्नामेंट ही मेरा अच्छा था, मुझे लगता है।
हाँ वाकई बिल्कुल,
मैं कुछ ना कुछ करके ही देता था अपनी टीम के लिए कि कोई ना कोई मेरा कंट्रीब्यूशन था ऑलमोस्ट हर मैच में कि उसने अपनी टीम के कुछ विकेट्स निकाल के दिए।
बिल्कुल
उसमें भी हाँ शायद बॉलिंग कॉलिंग को आउट किया था मैंने, एक इंपॉर्टेंट विकेट था वो।
बिल्कुल, हम्म हम्म। लेकिन आरपी क्या उन छह छक्कों के बाद टीम का माहौल बदल गया था? क्या आप लोग को ये भरोसा, क्योंकि आप लोग जब गए थे, क्योंकि मैं उस सीजन 2007 में इंग्लैंड का दौरा कवर कर रहा था इंग्लैंड में, तो धोनी को कप्तान बनाया गया, बड़ी चर्चाएं हुई, लेकिन तीनों बड़े खिलाड़ियों ने अपना नाम वापस ले लिया, सचिन है, वीवीएस लक्ष्मण द्राविड़ और सौरव गांगुली, हाँ जैक ने भी।
ओह जैक भी, जहीर।
तो उन्होंने कहा हम नहीं खेलेंगे, तो ट्वेंटी ट्वेंटी हम खेलते नहीं है। तो एक तरह से एक, एक फॉर्मेलिटी की तरह थी कि ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए जा रहे हैं, तो जीत की किसी ने उम्मीद नहीं की थी। लेकिन क्या उस छह छक्कों ने युवराज सिंह के कुछ बदला आप लोगों के कॉन्फिडेंस में, आप लोगों की सोच में, कि यहां से कुछ हम आज स्पेशल करके जाएंगे लग रहा है?
सी छः छक्के जो युवराज ने मारे बहुत स्पेशल मोमेंट था वो। बहुत अभी भी इतिहास में एक ही दो बार होता होगा जिसमें हम एक पार्ट थे, तो वो आपको दिखाता है कि आपकी टीम प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर है और इस फॉर्मेट को डोमिनेट करने आई है।
कॉन्फिडेंस, हाँ बिल्कुल, हम्म बिल्कुल।
वैसे भी अगर उस टूर्नामेंट की हम बात करें तो डे बाय डे हम जीतते गए और डे बाय डे हमारा कॉन्फिडेंस बेटर होता गया। हमने बहुत बेसिक क्रिकेट खेली, ऐसे हमने बहुत फ्लैशी या कुछ नहीं, हमने सिर्फ बेसिक जिसका जो बेस्ट कर सकता था वो बेस्ट किया।
बिल, बिल्कुल। बिल्कुल।
कैप्टन ने जो रोल दिया एज ए कमांडेंट सबने उसको फॉलो किया और एज ए सिपाही हम लोग लगे रहे कि हाँ ये करना है।
बिल्कुल
उसने बहुत सारे प्लान भी बनाए और बहुत सारे प्लान ऐसे रहे जो हम लोगों ने फॉलो भी किया और फॉलो नहीं भी किया, सारी चीज़ें होती रहती।
बिल्कुल
पर वो छः छक्के के बाद थोड़ा सा माहौल बदला, एनर्जी थोड़ा अलग आई हमारे dressing room में।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए एक आखिरी सवाल, उन छह छक्कों में RP Singh का फेवरेट छक्का था या वो छह के छह फेवरेट हैं आपके?
छः के छः फेवरेट, लेकिन वो पॉइंट के ऊपर वाला छक्का मेरा सबसे फेवरेट छक्का था जो लो फुल टॉस हुआ और ऑफ स्टंप के बाहर।
ये बिल्कुल, और और जब तक सूरज चांद रहेगा ना तब तक इन छह छक्कों की चर्चा चलती रहेगी।
चलती रहेगी। बिल्कुल।
बिल्कुल, तो ये बड़ा मजेदार लम्हा था और हम लगातार इन जो छह छक्कों की भी बात करते हैं, उनके साथ जो खिलाड़ी थे उनसे भी बात करते हैं, पता चलता है कि किस तरीके का माहौल था, क्या टीम का जज्बा बदल गया, जुनून बदल गया, विश्वास जो था वो बदल दिया छह छक्कों ने, और इतिहास तो दर्ज कर ही दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आरपी, इन छह छक्कों की कहानी अपनी नजरों से हमारे साथ शेयर।
Thank you, thanks Samip. I hope मुझे सब बॉल बाय बॉल सही से ध्यान रहा हो।
हाँ बिल्कुल, ध्यान, छक्के आपको पूरे ध्यान है और ये हमेशा याद रहेंगे।
हाँ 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 बिल्कुल।
तो चलिए फिलहाल ये जो स्पेशल छह छक्के जो हमने देखे आरपी की नजर से, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको भी बहुत मजा आया होगा। धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
मैदान पर जब विराट का बल्ला चलता है तो खबर बनती है।
और क्रिकेट की हर खबर बताते हैं हम आपको India TV cricket YouTube channel पर। तो जरूर करें Subscribe और भूलें ना बेल आइकन दबाना। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।